हेलो एवरीवन, ये Recovery Batch का चौथा वीडियो है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस। अगर आपको क्वेश्चन पूछता है तो किस प्रकार से लिखते हैं। इनपुट डिवाइस में उसका पहले डेफिनेशन लिखने के बाद एग्जाम्पल लिखिए कि इनपुट डिवाइस का बहुत सारे एग्जाम्पल होते हैं, जैसे keyboard हो गया, mouse हो गया, ये सब होते हैं, ठीक है। तो उन सबको डिफाइन करेंगे आज, आज की इस वीडियो में। और उसके बाद पढ़ेंगे हम लोग जैसे printer के बारे में पढ़ेंगे, printer में कौन-कौन से टाइप होते हैं, ये सब फुल आज के वीडियो में देखने वाले हैं। और इस सभी टॉपिक से क्या-क्या क्वेश्चन आए हैं प्रीवियस ईयर में, ये सभी चीज़ को देखेंगे। तो बस वीडियो को हम कंटिन्यू करते हैं, तो वीडियो में बने रहिएगा बिना स्किप किए हुए। और थोड़ा सा एक दो दिन वीडियो लेट हो गया था, because कारण क्या था ना कि जो मैंने वीडियो रिकॉर्ड किया था वो उसका स्क्रीन रिकॉर्डर कोई टेक्निकल प्रॉब्लम के कारण पूरा ब्लैक हो गया था, जिसके कारण मेरे को फिर से इस वीडियो को दोबारा से बनाना पड़ रहा है। सोच रहा हूँ कि एक पूरा मेहनत किया गया पूरा बेकार हो गया था, इसीलिए थोड़ा हमको समय लग गया। तो जस्ट अब वीडियो आते रहेगा और जल्द से जल्द मैं कोशिश करूंगा कि फंडामेंटल खत्म करके हम लोग नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ें, ठीक है। तो चलिए अभी हम खत्म करते हैं इसको, आज के टॉपिक को, इनपुट डिवाइस। सबसे पहले इनपुट डिवाइस होता क्या है। अगर ये क्वेश्चन बचपन से आप पढ़ते, आप पढ़ते आते होंगे कि इनपुट डिवाइस, लेकिन इनपुट डिवाइस का डेफिनेशन आप एक दो लाइन में देते होंगे, लेकिन इसी को अगर आपको बहुत बड़ा में लिखना है, चार पांच पेज में लिखना है, तो किस प्रकार से लिखेंगे। सबसे पहले उसको डिफाइन करिएगा। जैसे मैं यहाँ पे डिफाइन किया हूं, which the help of input device we insert any types of any types of data in computer systems. मतलब बोल रहा है कि इसके हेल्प से, इनपुट डिवाइस के हेल्प से किसी टाइप के डाटा को हम लोग Computer के अंदर क्या करते हैं, इंसर्ट कराते हैं, मतलब डालते हैं। तो उसी, उसी को क्या बोलेंगे हम लोग, इनपुट डिवाइस, ठीक है। इसके बाद बोल रहा है कि there are various of input device, मतलब बहुत प्रकार के इनपुट डिवाइस होते हैं। आपको भी इसी प्रकार से लिखना है। और आप क्या करिएगा, पहले ये लिखने के बाद इनपुट डिवाइस का नाम लिख दीजिएगा, कितना इनपुट डिवाइस होता है, और फिर सबको एक एक करके डिफाइन करते चल जाइएगा। तो लगभग आपका तीन चार पेज आराम से होगा। जैसे वेरियस में कौन सा पहला होगा, keyboard, ठीक है, पहला दूसरा नहीं, बस लिखा है यहाँ पे keyboard. तो keyboard के बारे में क्या लिख सकते हैं, it is the standard input device. अच्छा, इसको ये भी लिख सकते हैं, it is a input device, ठीक है, अगर ये आपको याद ना रहे तो। It is the same as quality typewriter, ये सेम उसी के जैसा होता है टाइपराइटर की तरह keyboard. There are multiple key places on keyboard, और मल्टीपल की होते हैं किसमें, keyboard के अंदर प्लेसेज रहते हैं। The total key of keyboard is divided into four zone. Total keyboard कितने रहते हैं उसको डिवाइड किया गया है चार जोन के अंदर। जैसे पहला जोन होता है जिसमें अल्फाबेटिकल की रहता है, जैसे ए से लेके जेड तक, जीरो नाइन शिफ्ट tab, alt, cap lock, control, ठीक है, इंटर, ये जो भी है ईटीसी लिख के एक दो एग्जांपल लिख के ईटीसी दे दीजिएगा। ये जोन फर्स्ट में आते हैं। जोन सेकंड में क्या आता है, फंक्शन की, फंक्शन की आता है, ठीक है। जोन सेकंड में फंक्शन की कहने का मतलब आ गया जो ऊपर आता है F one, F two, F three ऐसा रहता है ना, उसी को। जोन थ्री में क्या हमारा आता है, जोन थ्री में आता है स्पेशल की। स्पेशल की जैसे होम हो गया, एंड हो गया, इसके बाद पेज अप हो गया, पेज डाउन हो गया, इंसर्ट हो गया और डिलीट हो गया, ठीक है। इसके बाद जोन फोर में आता है हमारा नम, नंबर की जो होता है जीरो से लेकर नाइन तक, साइड में जो नहीं रहता जीरो से नाइन तक उसको इंटर हो गया, उसी में नंबर की में रहता है, साइड में दिया रहता है, ठीक है। तो वो जोन फोर में उसको लेते हैं। ऐसे देखा जाए तो टोटल keyboard में बटन कितने होते हैं, किसी किसी में डिफरेंट डिफरेंट बटन रहते हैं, एक सौ चार, एक सौ आठ भी रहते हैं। आजकल के keyboard में बहुत सारा मल्टीपल गेमिंग वाला जो keyboard रहता है, एक दो बटन एक्स्ट्रा हो गया है, ठीक है। तो उसको ना लिख के आप ऐसे लिखिएगा तो सही रहेगा। इसके बाद और इसमें जोड़ सकते हैं keyboard में कि there are two types of keyboard, दो प्रकार के keyboard आते हैं, कौन कौन से, एक होता है नॉर्मल जो नॉर्मली जो यूज करते हैं हम लोग, और एक होता है मल्टीमीडिया keyboard. मल्टीमीडिया कहने का मतलब है जो गेमिंग वगैरह में यूज किया जाता है। जैसे यहाँ इसके बारे में लिखा गया है, in multimedia keyboard there are set of extra button are provided that are help in internet and multimedia applications. The big extra buttons are present on top of keyboard, ठीक है। ये टॉप ऑफ keyboard के मतलब ऊपरी हिस्से में बहुत सारे बड़े-बड़े keyboard, अ, बटन दिए रहते हैं जो अलग-अलग उनका कोई काम रहता है, ठीक है। तो ये सब बटन उसमें इंक्लूड, अब तो keyboard के अंदर आ गया तो इंक्लूड ही होगा ना, क्यों keyboard में इतने बटन होते हैं, तो ये सब उसमें रहता है। मल्टीमीडिया बहुत सारे keyboard आ रहे हैं जिसमें गेमिंग वगैरह के लिए चाहे एक्स्ट्रा एक्टिविटी के लिए बहुत सारे keyboard के बटन उसमें एक्स्ट्रा जुड़े रहते हैं ऊपर के साइड में, ठीक है। इसके बाद हम लोग देख, नेक्स्ट देखेंगे mouse. नेक्स्ट क्या देखेंगे, mouse. देखो mouse, mouse में क्या हो सकता है, mouse it is the pointing input device. या ये क्या है, पॉइंटिंग input Device है जो पॉइंट करता है। Which help of mouse point और select any, any person और the screen with support of mouse pointer, ठीक है। जैसे मेरे हाथ में भी देखिए अभी mouse है, मैं इसके हेल्प से क्या कर रहा हूं, जो भी यहाँ पे लिखा हुआ है वर्ड सेंटेंस उन सबको सिलेक्ट कर रहा हूं। मतलब mouse के हेल्प से मैं क्या करते हैं हम लोग, किसी भी स्क्रीन पे कि कोई भी आ, पर्सन को हम लोग सिलेक्ट करते हैं, चाहे उस mouse के हेल्प से हम लोग कर्सर को मूव करते हैं। तो वही सब चीज आपको लिखना है, वही यहाँ पे लिखा गया है। The evolution of mouse is comes with concept of G U I. जब इवोल्यूशन कब हुआ था, mouse कब आया था, जब ग्राफिकल यूजर इंटरफेस आया था उसके बाद mouse आया था। In mouse there are two buttons are provided, left key राइट की। mouse के अंदर दो बटन होते हैं, एक होता है हमारा लेफ्ट की, ठीक है, एक लेफ्ट की और एक राइट की, दो बटन हो गया। और left button and right button, इसी को लेफ्ट बटन और राइट बटन भी बोलते हैं। The left button is called primary key. Left button को हम लोग क्या बोलते हैं, primary key, whereas right button is called secondary key. Right button को क्या बोलते हैं, सेकेंडरी की। इन लेटेस्ट mouse, जो अभी mouse आ रहे हैं, at the mid of both key a scroller is use, it is the specially use for up and down movement of page. देखो जो अभी के समय में जो mouse आ रहे हैं उसमें एक एक्स्ट्रा बटन दिया जाता है जिसके, जिससे हम लोग क्या करते हैं, स्क्रॉल करते हैं। जैसे पेज को अप करते हैं, देखो अभी हो रहा है, और डाउन करते हैं, जैसे यहाँ पे दिया गया है ना बीच में, इसी के बारे में लिखा गया। तो आप लोग अपने से भी बना के लिख सकते हो। मेरा सिर्फ काम यही है बताना आपको कि आपको किस प्रकार से लिखना है एग्जाम में और कैसे आपको पॉइंट इकट्ठा करना है। मालूम सब रहता है लेकिन आप लोग लिख नहीं पाते हो। इसके बाद आप लोग नेक्स्ट दे दोगे स्कैनर। स्कैनर भी हमारा एक input Devices है। इसके बारे में हम लोग क्या लिख सकते हैं, देखिए, it is a graph, it is a graphical input device which the help of a scanner we put any graphical image in computer like picture, photo, signature, maps, etc. देखो ग्राफिकल के हेल्प से, हाँ सॉरी, स्कैनर के हेल्प से हम लोग क्या करते हैं, ग्राफिकल फोटो, जैसे फोटो वगैरह कोई स्कैन करना रहता है तो बोलते नहीं कि स्कैन करके और फिर उसको हम लोग हार्ड कॉपी से सॉफ्ट कॉपी बना लेते हैं। मतलब हार्ड कॉपी लेके कहीं गए, उसको स्कैन करके कहीं भेजना है, तो सेम स्कैन करने के बाद जिस प्रकार से आपका रहेगा उसी प्रकार से वो स्कैन, स्कैन करता है, सेम टू सेम रहता है, ठीक है। तो वो क्या करता है कि हार्ड कॉपी से सॉफ्ट कॉपी में स्कैन कर देता है। जैसे आपका फोटो हो गया, सिग्नेचर आपको कहीं भेजना है, आप यहाँ पे उपस्थित हैं, तो क्या करते हैं हम लोग साइन करके और स्कैन करा के दूस-, दूसरे जगह भेजते हैं कि सेम टू सेम ही रहे, ठीक है। तो ये सब चीज किसके हेल्प से होता है, स्कैनर के हेल्प से। इसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा light pen. It is the also a pointing input device which help of light pen we select और point directly on the screen, we move the light pen again against the screen. At the top portion of light pen a photo, uh, receptor is used is scan the actual location of the screen. ठीक है, लाइट पेन मतलब वही हुआ जो, अ, पेन एक होता है ना, टच जैसे बोलते हैं, टच स्क्रीन में एक पेन रहता है लाइट पेन, जिसको हम लोग स्क्रीन को इधर उधर जैसे डायरेक्ट हम लोग स्क्रीन टच चलाते हैं, तो वही एक लाइट पेन हुआ, उसमें ऊपर, ऊपर के साइड में कुछ उपस्थित रहता है, जिसके कारण हम लोग उसका डायरेक्ट हम लोग स्क्रीन पे जहां टच करेंगे वहां पे वो अपना कर्जर हिलने लगेगा, ठीक है। तो वही सब चीज आप लिखिएगा इसके बारे में। इसके बाद आता है जॉयस्टिक, ये हर बच्चे जानते होंगे इसके बारे में, बहुत बचपन से पढ़ते आए होंगे। जॉयस्टिक क्या होता है, it is the specially use for play और गेम, ठीक है, स्पेशली यूज किया जाता है play a game on computer. Computer में गेम खेलने के लिए जॉयस्टिक का यूज किया जाता है। ऐसा रहता है पकड़ के आराम से, बटन बहुत सारा रहता है, ऐसे खेल रहे हैं ऐसे, ठीक है।
नेक्स्ट देखा जाए, नेक्स्ट है हमारा माइक और माइक्रोफोन। माइक शब्द, माइक शब्द आते ही आप लोग समझ गए अभी माइक मेरे पास यूज हो रहा है। इससे हम लोग क्या कर रहे हैं, इसके हेल्प से क्या कर रहे हैं, हम अपना साउंड को क्या कर रहे हैं, भेज रहे हैं, कहाँ पे, Computer में, ठीक है। तो वही चीज यहाँ पे लिखा होगा, it is the use for put और insert any types of sound और voice in the computer. Any types, किसी भी टाइप के साउंड को अगर हमें Computer के अंदर पुट कराना है, देना है डाटा को, तो उस किसके हेल्प से होगा, माइक के हेल्प से। वेब कैम, वेब कैम क्या होता है, it is the use for capture the video image और picture directly in the computer. इसके हेल्प से डायरेक्टली हम लोग Computer में फोटो क्लिक करते हैं, चाहे वीडियो बनाते हैं। अब नेक्स्ट हम लोग बढ़ेंगे आउटपुट की तरफ। चलो यहां से चालू होता है, देखो output device, the, the output device, the output device are use for receive the data और इंफॉर्मेशन फ्रॉम the computers. बोल रहा है कि आउटपुट डिवाइस के हेल्प से हम लोग क्या करते हैं, रिसीव, रिसीव करते हैं डाटा और इंफॉर्मेशन को, ठीक है। मतलब Computer से जो भी डाटा हमें लेना है वो किसके हेल्प से लेते हैं, आउटपुट डिवाइस के हेल्प से। तो वही चीज लिखा गया है कि the output device are use for receive the data और इंफॉर्मेशन फ्रॉम द Computer. मतलब Computer से हम लोग लेते हैं डाटा को किसके हेल्प से, आउटपुट डिवाइस के हेल्प से। क्लियर हुआ? There are two types of output device, दो प्रकार के आउटपुट डिवाइस होते हैं। कौन कौन से? एक होता है सॉफ्ट कॉपी आउटपुट, एक होता है सॉफ्ट कॉपी और एक होता है हार्ड कॉपी। सॉफ्ट कॉपी कहने का मतलब वो जो स्क्रीन पर हम लोग आउटपुट देख रहे हैं, जैसे हम लोग कुछ प्रोसेस किए और इस स्क्रीन पे उसका आंसर हमें काम चल गया, देख लिए, उसको निकालने का जरूरत नहीं पड़ा, तो हमारा क्या होता है, soft copy output on screen, ठीक है, लिखा हुआ है। Which the help of monitor और डिस्प्ले डिवाइस, किसी भी डिस्प्ले डिवाइस के हेल्प से चाहे मॉनिटर के हेल्प से जो हम लोग देख सकते हैं। एक होता है hard copy output. Hard copy मतलब जो पेपर पे हम लोग प्रिंट कराते हैं, किसके हेल्प से, Printer के हेल्प से, वही लिखा है, ठीक है। इसके आगे बढ़ेंगे तो मॉनिटर देखो, अब आउटपुट डिवाइस के अंदर कौन कौन से होते हैं, सम आउटपुट डिवाइस का भी तो लिख के उसके बारे में कुछ कुछ लिखेंगे ना, तो एक मॉनिटर होता है, चाहे डिस्प्ले डिवाइस भी उसको बोलते हैं। मॉनिटर के बारे में क्या लिख सकते हैं, monitor is an output device, ये एक आउटपुट डिवाइस है। It gives soft copy output. There are two types of monitor, ये दो प्रकार के होते हैं, कौन कौन से, सीआरटी और एक होता है टीएफटी। सीआरटी मतलब कैथोड रे ट्यूब और टीएफटी मतलब थिन फिल्म ट्रांजिस्टर। इनके बारे में आप ऐसे भी डिफाइन कर सकते हो थोड़ा थोड़ा। सीआरटी क्या होता है, बिग साइज का होता है, एक बड़ा सा होता है, और टीएफटी क्या होता है, थिन साइज का होता है। इसके बाद second point, image produce with help of electri-, electron beam of light, ठीक है, और ये इमेज प्रोड्यूस करता है हेल्प ऑफ कलर लिक्विड के हेल्प से, ठीक है। जो जैसे ये सब क्या आता है कि डिस्प्ले के बारे में बताया जा रहा है, मॉनिटर के बारे में, तो वो जैसे कलर, जैसे हम लोग देख सकते हैं अपने नेकेड आई से हम लोग देख रहे हैं ना कि ये क्या डिस्प्ले कर रहा है, लेकिन इसके अंदर जो इमेज प्रोड्यूस कराया जाता है उसके बारे में लिखा है कि इलेक्ट्रॉन बीम, मतलब बीम बहुत सारा होता है, उससे क्या होता है इमेज प्रोड्यूस होता है। और अदर हैंड टीएफटी क्या करता है, कलरेड लिक्विड का हेल्प लेता है, कलरेड लिक्विड से हेल्प से वो इमेज प्रोड्यूस कराता है। उतना डिटेल हम भी नहीं जानते हैं, बस आपको पढ़ना है थोड़ा सा थ्योरेटिकल चीज। इसके बाद हाई पावर कंज्यूम, एक तरफ हो जाएगा low power consume, low cost का होता है सीआरटी और एक होता है हाई कॉस्ट का। इसके आगे हम लोग देखेंगे टीएफटी भी दो प्रकार के होते हैं, कौन कौन से, एक होता है एलसीडी और एक होता है एलईडी, जो एलईडी जो हम लोग अभी यूज कर रहे हैं, एलईडी अभी यूज कर रहे हैं, ठीक है, और एक होता है एलसीडी, ये भी यूज हो रहा है। एलईडी में क्या है कि किसी भी एंगल से देखोगे ना तो आपको क्वालिटी एकदम साफ दिखता है, लेकिन वही एलसीडी में साइड वाला थोड़ा धुंधला धुंधला दिखता है। काफी है इतना, मॉनिटर के बारे में लिख दोगे हो जाएगा। इसके बाद देखो नेक्स्ट जो अभी मेन टॉपिक है Printer, इस पे स्पेशली केवल Printer पे ही क्वेश्चन आ जाता है, तो इसको आप लोग अच्छे से देखिए, केवल स्पेशली Printer पे ही क्वेश्चन बहुत सारे आ जाते हैं, तो इसको अच्छे से हमको देखना है। Printer, it is a it is an output device, ये भी एक आउटपुट डिवाइस है। It gives hard copy output, ये क्या करता है, हमें हार्ड कॉपी आउटपुट देता है, ठीक है। Printing technology, there are two types of printing technology, impact printer और एक हो जाएगा Non impact technology. दो प्रकार के टेक्नोलॉजी हैं प्रिंट करने के, एक होते हैं इम्पैक्ट टेक्नोलॉजी और एक होता है Non impact technology, ठीक है। तो impact printer भी बोलते हैं, Non impact printer भी बोलते हैं। अब समझो कि impact printer क्या होता है, डायरेक्ट ये क्वेश्चन आ जाता है कि what is impact printer चाहे what is non impact printer, तो ये आप लोग को ध्यान समझना है। देखो impact printer क्या होता है, in impact printer image produce by sticking of numbers of pin, ठीक है। मतलब impact printer क्या करता है कि आवाज आता है बहुत सारा पिन थक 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 थक, जैसे बहुत पहले वाला जो keyboard होते थे उसमें जब प्रिंट होके निकलता है तो आवाज आता है थक थक थक, मतलब कुछ अंदर पता चलेगा कुछ प्रिंट हो रहा है पिन के हिसाब से, ठीक है। मतलब पिन उस पर टैप होते हैं पेज पे और उसके बाद वो प्रिंट होता है, तो वही sticking of number of pin के हिसाब से वो प्रोड्यूस होता है, मतलब इमेज उस पर छपता है उसके बाद निकलता है। जैसे न्यूज़पेपर पहले जो छपाता था फिल्म वगैरह में देखिएगा तो पूरा आवाज करेगा तो इसे करके निकलता था, मतलब क्या है उस पर पिन बहुत सारा थक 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 हुआ उस पर टैप कर रहा है उस पर, तब जाके वो निकल रहा है। लेकिन वही other hand non impact printer देखेंगे तो in non impact printer image produce without sticking of pin, मतलब बिना स्टिकिंग ऑफ पिन के ही वो प्रिंट हो जाता है। जैसे अभी के जो Printer हैं उसमें कोई पिन वगैरह थोड़ी होता है, आराम से नॉर्मली वो प्रिंट होके एकदम शांति से वो दे देता है, ठीक है। डायरेक्ट स्कैन करता है, प्रिंट करके दे दिया, तो ये Non impact printer हुआ।
एक तरह से और भी इसमें पॉइंट जोड़ सकते हो। impact printer क्या होता है हमारा, नॉइजफुल होता है क्योंकि वो साउंड करता है, लेकिन वही Non impact printer हमारा साउंड लेस होता है, वो साउंड नहीं करता है, ठीक है, क्योंकि उस पर पिन वगैरह कुछ होगा ही नहीं तो साउंड क्या करेगा, नहीं करेगा। इसके बाद देखेंगे हम लोग type of printer. Type of printer भी होते हैं, इससे भी क्वेश्चन बहुत आते हैं। There are three types of printer. कौन कौन से, एक होता है हमारा Laser printer, एक होता है हमारा inkjet printer और एक होता है Dot matrix Printer. इन सब के बारे में मैं देखो 10-10 पॉइंट लाया हूं आपके लिए, और सफिशियंट है, अगर एग्जाम में भी आते हैं तो 10-10 पॉइंट आप लिख दोगे तो सबके बारे में। अगर डिफरेंस बिटवीन बहुत बार क्वेश्चन पूछते हैं तो आपका नंबर बहुत अच्छा आएगा। देखो लेजर पॉइंट में हम लोग देखते हैं पहला point laser printer, inkjet printer, इसके बाद होता है हमारा Dot matrix Printer. तो पहला पॉइंट हमारा क्या हो जाएगा, non impact printer. Non impact printer, ये Laser printer क्या होता है हमारा, Non impact printer है। Non impact printer का आने का मतलब हो गया कि Laser printer हमें आवाज नहीं करता है। नाम से ही आपको स्पष्ट है कि Laser printer क्या करता है, laser beam of laser beam के हिसाब से, मतलब बीम एक लेजर के लेजर उस पर पड़ता है और वो प्रिंट होता है, ठीक है, तो वो आवाज नहीं करता होगा। लेकिन other hand inkjet printer, inkjet printer देखिएगा आपके बहुत लोग अभी भी Printer यूज करते हैं जिसमें इंक डालते हैं, ठीक है, तो उसके बाद वो प्रिंट करता है, तो उसको inkjet printer कहते हैं। उसमें भी वो भी Non impact printer होता है क्योंकि वो भी देखिएगा आवाज नहीं करता है। लेकिन उसके बाद अगर देखेंगे Dot matrix Printer, तो ये हमारा impact printer होता है, क्योंकि Dot matrix Printer आपको कहाँ अवेलेबल मिलता है, आप लोग जब मार्ट वगैरह में जाइएगा किसी मॉल वगैरह में, तो वहां पे देखिएगा जो काउंटर पे जो रहता है वो हमारा Dot matrix Printer रहता है, जो पतला सा पेज आपको निकाल के देता है, देखिए उसमें आवाज करता है जब वो प्रिंट करता है तो, ठीक है, तो हमारा Dot matrix Printer होता है और वो impact printer होता है क्योंकि वो आवाज करता है, नंबर्स ऑफ पिन उस पर स्ट्राइक उस पर पिन करते हैं, उसके बाद वो प्रिंट होकर देता है। क्लियर। अब सेकेंड पॉइंट देखो, सेकेंड पॉइंट क्या हो जाएगा हमारा, image produce with help of laser beam. Image produce करता है किसका हेल्प से, लेजर बीम के हिसाब से, लेजर बीम ऑफ लाइट के हिसाब से वो इमेज प्रोड्यूस करता है। सेकेंड में हम लोग देखेंगे इसका inkjet Printer को, तो image produce with spraying of tiny droplets of ink, क्योंकि इसमें इंक डालते हैं तो इंक टीनी ड्रॉपलेट्स मतलब थोड़े थोड़े बूंद बूंद करके उस, उसके ड्रॉपलेट्स से इंक से वो क्या करता है, प्रिंट होता है। इसके बाद नेक्स्ट में देखेंगे Dot matrix में, तो image produce with streaking of numbers of pin on the ribbon, ribbons, ठीक है। तो ये, ये क्या करता है कि किसके हेल्प से प्रिंट करता है, स्ट्रिकिंग मतलब बहुत सारे पिन उस पर स्टिक करते हैं, मतलब उस पर दबाव देते हैं पिन जाके उस पर, तो जाके वो क्या करता है, प्रिंट करता है। नेक्स्ट तीसरा पॉइंट आप लोग लिख सकते हैं कि जब ये वेरी शार्प इमेज मतलब बहुत क्लियर इमेज रहता है, लेकिन इसमें शार्प इमेज ये शार्प रहता है और इसका इमेज क्वालिटी हमारा क्या रहता है, पुअर रहता है, मतलब ये गंदा रहता है।
इसके बाद आता है फोर्थ पॉइंट। फोर्थ पॉइंट में क्या है, for high volume work laser printer use किया जाता है हाई वॉल्यूम वर्क के लिए, क्योंकि जैसे Laser printer है, एक बार उसमें पेज डालिएगा तुरंत वो स्कैन कर लिया, लेजर प्रिंट उसका लेजर करके प्रिंट कर दिया लेजर के हेल्प से, और उसमें फास्ट काम होता है, तो इसीलिए इस पर हाई वॉल्यूम वॉल्यूम वर्क काम किया जाता है। नेक्स्ट में इसके इसमें इसका पॉइंट देखिएगा फोर नंबर, तो फॉर लो वॉल्यूम वर्क, ये कम मतलब काम लिया जाता है इससे। वही फॉर हाई वॉल्यूम वर्क, ठीक है, Dot matrix Printer भी हाई वॉल्यूम वर्क के लिए यूज में लिया जाता है। जैसे मार्केट वगैरह आप जब जाते हैं तो देखते होंगे कि मॉल वगैरह में जब इसका यूज होता है तो बहुत सारे कस्टमर खड़े रहते हैं अपना बिल बनवाने के लिए, तो वहाँ पे इसका ही यूज किया जाता है। तो वहाँ पे बहुत सारा काम जब लेना रहता है तो हम लोग Dot matrix Printer का यूज कर लेते हैं। नेक्स्ट फाइव नंबर पॉइंट हम लोग देखेंगे, पाँच नंबर, वेरी फास्ट स्पीड, इसका स्पीड फास्ट होता है। inkjet printer का वेरी फास्ट ये होता है, लेकिन ये सिर्फ फास्ट होता है, ठीक है। और वही अगर देखेंगे Dot matrix तो ये स्लो स्पीड रहता है, क्योंकि धीरे धीरे टाइप करके देता है। आप लोगों को स्पष्ट ये चीज़ से लगाइए, ये सब याद हो जाए। कैसे आप लोग एक दो बार इसको पढ़िए तो वो समझ में आए किस प्रकार से हमको करना है। मेन एक दो पॉइंट याद रखिए, बाकी अपने से लिख सकते हैं। Laser printer वो सोचिए कि उसका स्पीड कैसा रहेगा, फास्ट रहेगा, डायरेक्ट डालिएगा उसमें स्कैन करके दे दिया। inkjet printer इंक उस पर ड्रॉपलेट्स थोड़ा थोड़ा जाएंगे तब ना वो प्रिंट होगा, तो थोड़ा सा उसका स्पीड Laser printer की तुलना में कम रहेगा, तो फास्ट स्पीड रहेगा। वही अगर डॉट Dot matrix Printer देखेंगे तो नंबर ऑफ पिन उस पर स्ट्राइक कर रहा है तब ना वो प्रिंट करके दे रहा है, तो उस पर थोड़ा ज़्यादा समय लग जाएगा, तो इसीलिए स्लो स्पीड, ठीक है। इसके बाद अगर इसका कॉस्ट का बात करेंगे तो Laser printer का मीडियम कॉस्ट रहता है और inkjet printer का लो कॉस्ट रहता है, लेकिन वही Dot matrix Printer का हाई कॉस्ट रहता है, ठीक है। सातवां पॉइंट में आप लोग लिख दीजिएगा प्रिंटिंग कॉस्ट इज मीडियम। इसका जो Laser printer का जो प्रिंटिंग कॉस्ट आता है वो क्या आता है, मीडियम रहता है। इसके बाद अगर inkjet printer का देखिएगा तो प्रिंटिंग कॉस्ट वेरी हाई, इसका हाई रहता है, क्योंकि जो इंक बार बार खत्म होते रहता है वो इसके चलते इसका हाई कॉस्ट हो जाता है, ठीक है। Printing cost is very low, लेकिन Dot matrix का printer का प्रिंटिंग कॉस्ट बहुत लो रहता है, क्योंकि एक पतला सा रिबन पे वो प्रिंट करके देता है तो उसका कॉस्ट ही कितना रहेगा, ठीक है। तो अपने से ऐसे लिख सकते हो। इसके बाद एट्थ नंबर में देखो, ये नॉइजलेस रहता है, Laser printer है तो नॉइजलेस ही रहेगा, inkjet printer भी नॉइजलेस रहता है, लेकिन Dot matrix आपको बताया था कि नॉइजफुल रहता है। नाइन नंबर पॉइंट देखो, पेज Printer, ये एक पेज Printer है, पूरा पेज को प्रिंट करता है, लेकिन inkjet printer देखना लाइन बाय लाइन प्रिंट करके देता है। जैसे Laser printer में एक बार पूरा पेज डाल प्रिंट करके दे दिया, inkjet printer में क्या होता है देखिएगा, आप जब जाते होंगे प्रिंट कराने तो एक एक पेज धीरे धीरे प्रिंट कर करके कर करके एक एक लाइन उसमें से प्रिंट करके पूरा उसके बाद आपको पेज मिलता है। तो ये क्या होता है, inkjet printer हमारा लाइन Printer होता है। Dot matrix Printer हमारा भी लाइन Printer होता है, लाइन बाय लाइन प्रिंट करता है। टेन नंबर पॉइंट आप लोग लिख सकते हैं स्पीड के बारे में, तो printing speed measure in page per minute, ठीक है, पेज पर मिनट रहता है प्रिंटिंग स्पीड। इसका printing speed measure in line per minute, मतलब लाइन बाय लाइन इसका प्रिंट का लिया जाता है, और इसका भी लाइन पर मिनट होता है, ठीक है। इसके बाद ये इलेवन नंबर पॉइंट ये लिख सकते हैं, कैथराइज मैग्नेटिक ड्राई इंक यूज होता है, इसमें भी कैथराइड कलरेड लिक्विड यूज होता है, और इसमें cartridge coloured ribbon is use होता है। तो लगभग आपको ग्यारह पॉइंट बताएं, इसमें से एक दो पॉइंट आप छोड़ के नौ कम से कम याद रख सकते हैं, ठीक है। पूरा लिख दीजिएगा तो बहुत अच्छा है। अब हम लोग नेक्स्ट पढ़ते हैं। देखिए ये जो क्वेश्चन है ना, ये बहुत बार पूछता भी है, नहीं भी पूछता, लेकिन फिर भी मैं आपके लिए करा दे रहा हूँ। Daisy wheel printer डायरेक्ट कितना बार पूछ देता है कि what is daisy wheel printer, ठीक है। ऊपर डिफाइन करने के लिए आता है शॉर्ट नोट्स में, उसमें ये सब पूछ देता है। Daisy wheel printer आपको अपने से एक दो बार अपने से पढ़ना पड़ेगा, फिर आप इससे बारे में पता लगा सकते हैं। बहुत पहले ये सब यूज होता था तो उतना इन्फॉर्मेशन मेरे पास भी इसके बारे में नहीं था। In daisy wheel printer there are two wheeler are use, इसमें दो व्हीलर यूज होते थे Daisy wheel printer में जब ये था, ठीक है। The characters are set on this wheeler, उसमें कैरेक्टर सेट रहता था, जैसे एक व्हील रहता चक्का के समान रहता था और उसमें कैरेक्टर सेट रहता था, जैसे ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, डी ऐसे। At the time printing the paper attach on the surrounded by wheeler, और पेपर को उसके सराउंडेड हम लोग अटैच कर देते थे। और one wheeler is use for upward printing and another wheel wheel is use for downward printing. तो एक जो चक्का रहता था ऊपर अपवर्ड के लिए रहता था प्रिंट करने के लिए पेपर पे, और दूसरा जो रहता था डाउनवर्ड नीचे वाले को प्रिंट करने के लिए रहता था, ठीक है। तो उस समय कैसे प्रिंट होता उतना पता नहीं है, बस ये आप याद रख लीजिएगा और इस थोड़ा सा अपने से पढ़ लीजिएगा, एक दो बार लिख दीजिएगा, ठीक है। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट देखते हैं drum chain printer, drum and chain printer. In this printer drum chain printer is use, the character are placed on the chain and with help of drum chain is moved in upward or downward direction. The paper are attached to chain, then printing possible. आप एक चीज देखिए, इन दोनों के बारे में अगर आएगा तो आपको सीधे नाम से ही आप कर लीजिएगा डिफाइन। जैसे Daisy wheel printer, मतलब सीधे है कि उसमें व्हील लगा रहता था तो बोल देंगे कि उसमें व्हील लगा रहता था और पेपर उसके बाद व्हील के अंदर हम पेपर अटैच करते थे, तो एक जो व्हील रहता था अपवर्ड प्रिंट करने के लिए रहता था, दूसरा डाउनवर्ड, खत्म हो गया डेफिनेशन। Drum chain printer में आप लोग लिख दीजिएगा कि in, in this printer drum chain use use, इसमें ड्रम और चेन का यूज किया जाता था इस printer में, सीधे वहीं से उठा लिए point. The the character are places on the chain, और कैरेक्टर कहाँ प्लेस रहता था, एक चैन, चैन मतलब साइकिल का जो चैन रहता है ना, उसी प्रकार उसमें भी कुछ चैन रहता होगा, ठीक है। तो कैरेक्टर वहीं पे प्लेसेज रहता था, उस चैन टाइप का बनाया रहता था, उसमें भी ए बी सी डी ऐसे प्रिंट कैरेक्टर प्लेसेज रहता था और उसके हेल्प से प्रिंट किया जाता था अपवर्ड डाउनवर्ड डायरेक्शन में, ठीक है। तो इसको लिख दीजिएगा। नेक्स्ट आता है थर्मल printer, जो अभी यूज होता है thermal printer. In thermal printer takes move power of heating, the character is heated then it is the active to make contact with the paper. ये हीटिंग के जरिए ये प्रिंट किया जाता है थर्मल printer में, जैसे गर्म होता है और उसके बाद वो इंक गर्म होने के बाद इंक से प्रिंट हो जाता है।
Character is heated then active to make contact with the paper. जैसे कैरेक्टर हीट करते हैं तो उस पेपर पे जैसे वो अथी करता है, कंटेक्ट करता है तो प्रिंट होते रहता है। नोट में कुछ लिखा है, the daisy the daisy wheel printer, drum and chain printer और thermal printers is only use only use print the alphabetical numerical and not for graphical. मतलब ये सिर्फ कैरेक्टर को प्रिंट करता था इन तीनों printer, ठीक है। तो एक पॉइंट ये भी आप तीनों में से कोई भी डिफाइन करने के लिए आएगा तो एक पॉइंट इसको भी लिख सकते हैं कि ये printer हमारा सिर्फ कैरेक्टर टाइप करने के लिए रहता था, ठीक है, मतलब कैरेक्टर नंबर वगैरह, ठीक है, ग्राफिकल कोई भी चीज़ टाइप नहीं करता था, चाहे प्रिंट नहीं करता था। थर्मल printer, ड्रम printer और Daisy wheel printer. Thermal printer बहुत पुराना हो चुका है, इसमें भी कहेगा अब के printer में क्या फिगर वगैरह भी है तो प्रिंट कर देता है। नेक्स्ट हम लोग अब देखेंगे इस पे क्वेश्चन लगाएंगे। आ गया क्वेश्चन आंसर का समय। पहला क्वेश्चन देखो, describe input and output unit of computer with suitable example. ये क्वेश्चन आए हैं, वीवीआई क्वेश्चन है, आते हैं इस प्रकार से कि आपको डिस्क्राइब करना है इनपुट और output device unit of computer with suitable example, कुछ एग्जाम्पल भी देना है। तो जैसे आपको इनपुट डिवाइस आउटपुट डिवाइस पढ़ा है ना, तो आप क्या करिएगा, इनपुट डिवाइस को ये डिफिनेशन लिखिएगा और उसके बाद कुछ एग्जाम्पल लिख दीजिएगा, जैसे keyboard हो गया, mouse हो गया इनपुट डिवाइस में, इसके बाद हो गया scanner, light pen, joystick, mic, ये लिख के और इन सब के बारे में डिफाइन कर दीजिएगा, आपका दो तीन पेज हो जाएगा। इसके बाद आउटपुट डिवाइस का भी डिफिनीशन लिख के लिख दीजिएगा सम आउटपुट डिवाइस, जैसे मैं मॉनिटर हो गया, मॉनिटर के बारे में कुछ लिख दीजिएगा, printer हो गया, printer के बारे में भी लिख दीजिएगा, डिफिनीशन लिख के लिख दीजिएगा कि Printer तीन प्रकार के होते हैं, ये सब लिख के printer के बारे में थोड़ा सा अपने से पॉइंट बना के कुछ कुछ बढ़ा दीजिएगा। इसके बाद खत्म हो गया पहला क्वेश्चन का आंसर। दूसरा क्वेश्चन देखो, what is the difference between input and output and IO unit, give two example of each. Input और आउटपुट यूनिट आपको लिख देना है, मतलब इनपुट जो अभी बताया उसका डेफिनेशन लिख के उसके बारे में आप लोग लिख सकते हैं कि इनपुट डिवाइस की यूज कैसे करते हैं। हम लोग क्या करते हैं, अपने डाटा को Computer के अंदर देने के लिए यूज करते हैं। आउटपुट डिवाइस का यूज कब करते हैं, Computer से डाटा लेने के लिए। तो वही डिफिनेशन लिख के उसके बारे में some input device output device लिख दीजिएगा। और आईओ मैकेनिज्म यूनिट कहने का मतलब हो गया कि वही चीज हो गया, जैसे आईओ यूनिट का यूज हम लोग ऐसा लिख देंगे कि इनपुट आउटपुट का यूज हम लोग कब करते हैं, Computer से डाटा, वही चीज को मिला के बस पॉइंट बना दीजिएगा, थोड़ा बनाने आना चाहिए। उसका give two example of each, और एग्जाम्पल देना तो आप सबके बारे में दो तीन लाइन लिखबे करिएगा, जैसे keyboard के बारे में लिख के तो वही आपका दो दो दोनों का दो या तीन एग्जाम्पल दे के उसके बारे में डिफाइन कर दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री देखो, what is the role of input and output unit, क्या रोल होता है इनपुट और आउटपुट यूनिट का।
एक दो क्वेश्चन इसमें छूट, अच्छा नीचे भी देखो, हाँ कह रहे हैं ना इंक्लूड किए थे, देखो यहाँ पे जैसे ये पहला नंबर क्वेश्चन हो गया, दूसरा नंबर क्वेश्चन हो गया, तीसरा नंबर क्वेश्चन हो गया, what is the role of input output, वही चीज आंसर इसमें भी हो जाएगा सेम, ये क्वेश्चन सेम ही है सब, पहला दूसरा तीसरा। चौथा नंबर देखो क्वेश्चन क्या है, what is the difference between impact and non impact printer. जैसे बोला ना डिफरेंस बिटवीन पूछता है इम्पैक्ट और Non impact printer. जैसे impact printer हो गया ये, नहीं ये नहीं, यहाँ पे ये impact printer हो गया और ये हो गया Non impact printer. इसके बारे में डिफरेंस बिटवीन कैसे लिखिएगा, इसके बारे में ज़्यादा पेज आप तो भर नहीं पाइएगा, तो आप लोग ये क्वेश्चन अगर आता है तो कितना बार हम लोग देखते हैं। इसमें एक चीज़ आपको माइंड में ध्यान रखना है कि आपके पास दस क्वेश्चन आता है तो आपको देखना है कि किस क्वेश्चन का आंसर आप बड़ा से बड़ा लिख सकते हैं, पेज भर सकते हैं और साफ साफ मतलब अपने राइटिंग में लिख सकते हैं अपने वर्ड में, उसी को आपको चॉइस करना है। ऐसा नहीं कि पाँच छः लाइन लिख सकते हैं आप चॉइस कर लिए। जैसे इम्पैक्ट Non impact printer के बारे में हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से छः लाइन लिख सकते हैं, ठीक है। जैसे impact printer का डिफिनेशन लिख देंगे, फिर लिख देंगे वो नॉइज नॉइजफुल होता है, एक होता है नॉइजलेस होता है, और भी इसमें पॉइंट इंक्लूड कर सकते हैं। जैसे ये सब में से आप पॉइंट यहाँ से उठा के और उसमें भी जोड़ सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से आप पाँच छः पेज पाँच छः लाइन लिख सकते हैं। इसके बाद पांचवा नंबर आता है हमारा what is daisy wheel printer. Daisy wheel printer को बताया ना कभी कभी डिफाइन करने के लिए आ जाता है, तो ये इसीलिए इंक्लूड कर दिए हैं, ठीक है। तो हमको जहाँ तक लग रहा है कि आपके लिए मैं पूरा मेहनत कर रहा हूँ। प्रीवियस ईयर का जितना क्वेश्चन था बार बार जो रिपीट करते हैं, आपको इधर उधर से खोजने की जरूरत नहीं पड़ेगा, मैं साथ साथ कराते रह रहा हूँ और जितना भी मैं पढ़ा रहा हूँ बस आप पढ़ते रहिएगा ना, तो आपको एग्जाम में यकीन मानो कि जब पेपर आपके हाथ में मिलेगा ना तो आपको ऐसा लगेगा कि ये सब क्वेश्चन मैं करा रखा था, और आप प्रैक्टिस अगर करते रह जाते होंगे और सही से नोट्स बनाते होंगे तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाला है। तो बस मेरे साथ बने रहिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए, क्योंकि बच्चे थोड़ा कम होते जा रहे हैं, हमको भी लग रहा है। तो मैं जितना जोश के साथ आपके साथ लगा हूँ, आप अपने कोई भी सोशल मीडिया जो भी आप यूज करते हो वहाँ पे मेरा वीडियो आप जरूर शेयर कर सकते हैं। चाहे आपके पास कोई व्हाट्सअप ग्रुप वगैरह अगर होगा कॉलेज का तो उसमें भी शेयर कर सकते हैं, जिससे आपका भाई का मोटिवेशन लेवल और बढ़े और आपके लिए वीडियो लाए। और वीडियो में कोई भी अगर गलती मेरे से हो रहा हो तो उसके लिए माफ़ी चाहते हैं, और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा मेरे को मोटिवेट करने के लिए इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। और समझ में आ रहा है कि नहीं, जरूर इस वीडियो के नीचे कमेंट करना कि मेरे को पता चले कि आप लोग वीडियो से क्या ले गेन कर पा रहे हैं, ठीक है। तो बस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।